ये वीडियो देखने के बाद आप जो उसका सीड है वो भी नहीं फेंकने वाले हो, क्योंकि इतना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है हमारे हेयर के लिए और हमारे स्किन के लिए कि आप उसे नहीं फेंकोगे। पिंपल इटसेल्फ बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। पिंपल्स आई थिंक सभी को फेस करना पड़ता है, ऑलमोस्ट सबको फेस करना पड़ता है। लेकिन पिंपल्स एक बार क्योर हो भी जाते हैं, लेकिन अपने पीछे जो scars छोड़ करके जाते हैं, जो दाग रह जाते हैं, वो बहुत ही मुश्किल होता है उन्हें निकालना। uh, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to get rid of pimple scars. जो भी हमारे ये दाग धब्बे छूट जाते हैं, जो जल्दी से नहीं जाते हैं। क्या होता है, ज़्यादातर लोगों की प्रॉब्लम होती है कि वो पिंपल्स को ऐसे टच करते रहते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे वो आपके पीछे डेफिनेटली scars छोड़ करके जाते हैं। तो पिंपल अगर आपके हो भी रहे हैं तो उनको कम से कम एक्ने पिंपल तो उन्हें कम से कम टच करना है। आज की जो DIY remedy है वो Avacado फ्रूट आपने सुन रखा होगा, आपने खाया होगा, बहुत ही बेनिफिशियल फ्रूट होता है। हेल्थ, बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं Avacado के। अगर उसके बारे में बात करेंगे तो उसके लिए मुझे अनदर वीडियो बनाना पड़ेगा। तो आ, वो जो है वो स्किन के लिए और हेयर के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। फ्रूट की बात करें तो फ्रूट भी अच्छा होता है, लेकिन आज के वीडियो में हम देखेंगे कि फ्रूट तो मैंने खा लिया है, जो उसकी सीड निकलती है, जो बीच में बड़ी सी सीड होती है, वो कितना बेनिफिशियल होता है हमारे फेस के लिए, हमारे हेयर के लिए। As a hair mask use कर सकते हैं, as a face mask use कर सकते हैं, as a face scrub use कर सकते हैं, बहुत ही अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं Avacado सीड्स जो होते हैं। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अगेन मैं सिंपल सी रेमेडी लेकर के आई हूँ आप लोगों के साथ। तो मैं कुछ वेज आपको दिखाने वाली हूँ कि उसे किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और कितना ज़्यादा इफेक्टिव और कितना ज़्यादा बेनिफिशियल है वो। जब आप यूज़ करोगे आपको डेफिनेटली रिजल्ट समझ में आएगा। So without wasting more time let's begin with the video now.
Alright, तो अब देखते हैं कि Avacado Seed हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके का इतना बड़ा Avacado Seed एक Avacado में निकलता है और इसके ऊपर एक रेड कलर की स्किन होती है, उसे हमें पील ऑफ कर देना है। यहाँ पर मैं नाइफ़ की हेल्प से इसे पील ऑफ कर रही हूँ। उसके बाद इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। काटने के बाद आप चाहें तो इसे ऐसे ही दो तीन दिन तक रखे रहने दें सूखने के लिए। और मैं क्या कर रही हूँ, मैं दूसरी तरीके से करती हूँ कि मैं इसे अभी ऐसे ग्राइंड कर ले रही हूँ मिक्सर की हेल्प से, और उसके बाद इसे फिर थोड़ी देर के लिए लाइक एक या दो दिन के लिए सूखने के लिए रख देती हूँ। उसके बाद इसे बॉक्स में करके रख देती हूँ फर्दर यूज़ के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है, ये इस तरीके का बारीक ग्राइंड हो गया है और अब हम इसे यूज़ करेंगे। इतना सारा ये ग्राइंड होकर के रेडी हुआ है, तो अभी एक बार में जितना भी यूज़ होगा उसके बाद मैं इसे जैसा कि मैंने बोला टू डेज़ के लिए सूखने रखूँगी और उसके बाद इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख दूँगी। फिर जब भी यूज़ करना है यूज़ कर सकते हैं।
ओके, तो चलो देखते हैं कि अब इसे कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं one tablespoon seed powder ले रही हूँ। I think one tablespoon sufficient है। और इसमें मैं फर्दर अपना फेस वॉश ऐड कर रही हूँ। आप जो भी फेस वॉश यूज़ करते हैं आप वो ऐड कर सकते हैं। मैं सेटाफिल का ऑयली स्किन क्लेंज़र यूज़ करती हूँ। मैंने आई थिंक एक वीडियो में बताया भी है। अगर आपने नहीं देखा तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। और इसे मैं इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद जैसे आप नॉर्मली सिंपल फेस वॉश करते हैं उस तरीके से इसे यूज़ करना है। पहले मैंने एक्चुअली मैं मैंने दिन में सनस्क्रीन लगाई हुई थी आ, क्योंकि सनस्क्रीन भी मैंने बता रखा है कि यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे आप घर पर हैं या बाहर हैं। इसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और नॉर्मली जैसे आप फेस वॉश करते हैं, जिस तरीके से भी आप यूज़ करते हैं वैसे ही नॉर्मल फेस वॉश करना है। थोड़ा सा रब करने के बाद तो ये क्या होता है कि आपका फेस वॉश में मिल करके जो इसके पार्टिकल्स होते हैं ये एक तरीके से स्क्रब कम क्लेंज़र का काम करता है कि आपके फेस को स्क्रब भी करता है, जो भी इम्प्योरिटीज़ होती हैं उन्हें निकालता है और फेस भी क्लीन करता है। तो आप सिंपली नॉर्मल, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस तरीके से सिंपली आपने एक बॉटल में भर के रख लेना है। देन आपको फेस वॉश के साथ ऐड करके जस्ट थोड़ा सा रब करना है और फेस वॉश कर लेना है। That's it.
Okay जी, तो हो गया है स्क्रब कम फेस वॉश और अभी हमें फेस वॉश कर लेना है थॉरली और
ये फेस वॉश हो गया है और अब हम देखते हैं नेक्स्ट रेमेडी की हम और क्या क्विकली एंड ईज़िली इस Avacado सीड्स की हेल्प से रेडी कर सकते हैं। हाँ जी, तो नेक्स्ट रेमेडी की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि इस Avacado Seed पाउडर को हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम फेस पैक रेडी करने जा रहे हैं। इसके लिए हम ये पाउडर टू टेबल स्पून ले रहे हैं और उसके बाद मैं इसमें Honey ऐड करूँगी। Honey के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है और I think most of the skin care में मैं Honey समहाउ यूज़ करती हूँ। Honey में बहुत ही अच्छी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, प्लस बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं यूथफुल स्किन के लिए और मॉइस्चराइज स्किन के लिए, ग्लोइंग स्किन के लिए Honey बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आप सिंपली एवरी डे Honey सिर्फ फेस पर अप्लाई करते हैं तो वो भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। तो यहाँ पर मैंने Honey ऐड कर लिया है। अब इसमें हम four to five drops lemon के ऐड कर रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको सूट नहीं करता तो आप नहीं यूज़ करें। कंसिस्टेंट पेस्ट रेडी कर लिया है जिसे मैं अपने फेस पर प्रॉपरली अच्छे से अप्लाई कर सकूं। इस तरीके का पेस्ट रेडी हो गया है। अब हमें एज अ फेस पैक इसे अपने फेस पर अप्लाई करना है। तो ये फेस पैक रेडी हो गया है। अब मैं इसे अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। इसे हमें फेस और नेक पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है और जब ये सूख जाएगा अराउंड टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए हमें इसे फेस पर लगे रहने देना है और उसके बाद इसे रिमूव करना है। आप इसका कलर देख सकते हो, कितना प्यारा कलर है, सैफरॉन कलर दे रहा है। और जब हम इसे रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं तो जितने भी scars होते हैं वो धीरे-धीरे ये फेड करता है और ये wrinkles के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो ये wrinkles के लिए बहुत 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 ज़्यादा अच्छा है। तो ये मेरा फेस पैक सूख गया है। अब मैंने अपने हाथों को गीला किया है और मैं उसे हल्के से अपने फेस पर मैं लगा रही हूँ अपने गीले हाथों को, और उसके बाद फिर हल्का सा मैं रब कर रही हूँ और अपना फेस वॉश कर रही हूँ। दैट्स इट. ये इतना ही सिंपल है। और ये आप अगर चाहें तो, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो फिर ये आप वीकली बेसिस पे फॉलो कर सकते हैं या जब भी आपको टाइम मिलता है तब फॉलो कर सकते हैं। But I think face wash thing आप डेली कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है, बहुत क्विक है। फेस वॉश करने के बाद जस्ट आपको जो भी आप मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हो वो आपको यूज़ करना है। दैट्स इट. यार ये इतना सही वर्क करता है ना कि आप एक बार ही यूज़ करोगे आपको इतना ज़्यादा ग्लो लगेगा अपने फेस पे, इतना ज़्यादा क्लीन फेस लगेगा कि लिटरली बहुत अच्छा है। ये तो फेस पैक क्लीन हो गया है और आप देख सकते हो यार कि कितना डिफरेंस समझ में आ रहा है।
तो अब आपको Avacado Seed नहीं फेंकनी है, फ्रूट खा लो और सीड इस तरीके से यूज़ कर लो। तो ये था आज के वीडियो के बारे में, और अगर आपको पसंद आया then don't forget to like share and subscribe to my channel. और अगर कोई क्वेरी है तो कमेंट में ज़रूर बताइए। मिलती हूँ जल्दी से नए वीडियो के साथ, तब तक अपना और अपने घर वालों का ध्यान रखिए। Bye bye, take care.